आज मैं आपके साथ एक बहुत ही इंटरेस्टिंग बुक की summary डिस्कस करने जा रही हूँ। इस story का नाम है a man and his mother in law. लेखक हैं रॉय विकर्स। रॉय विकर्स एक जाने माने suspense thriller राइटर हैं। इनका असली नाम है विलियम एडवर्ड विकर्स, लेकिन आप इन्हें कई पेन नेम से जान सकते हैं, जैसे Roy Vickers, David Durham, John Spencer या फिर सेफ्टन काइल। ये कहानी है पेनफोल्ड, आर्थर पेनफोल्ड नाम के एक व्यक्ति की, जो काफ़ी अमीर है, लेकिन किसी कारणों की वजह से उसने अपनी सास का ही कत्ल कर दिया है। जज जब यह जानता है कि उसने अपनी सास का कत्ल किया था जिसके लिए उसे सज़ा हो रही है, तो वो बहुत आश्चर्य में पड़ जाता है। वो सोचता है क्या ऐसा भी हो सकता है कि घरेलू विवाद इस तरह बढ़ जाएं कि कोई आदमी अपने परिवार के ही किसी मेंबर का कत्ल कर दे। ये कत्ल क्यों हुआ था और कैसे रॉय विकर्स इस जाल में फंसा था, जानेंगे हम इस कहानी में। कत्ल हुआ था 1935 में, लेकिन इस कत्ल का ताना बाना पाँच साल पहले ही बुना जा चुका था। रॉय विकर्स ने इस कहानी को बखूबी इस अंदाज में लिखा है कि एक बार अगर आप ये कहानी पढ़ना शुरू कर दें तो इसकी आखिरी लाइन तक suspense और थ्रिल बरकरार रहता है। आर्थर पेनफोल्ड, जिनका जन्म 1900 में हुआ था, वो एक अमीर ख़ानदान में जन्मे थे और उनके जो पिता थे वो काफ़ी तानाशाह टाइप के थे। जैसे आज की सोसाइटी में भी कई आदमी लोग इस तरह के होते हैं जो सिर्फ अपनी खुशी के बारे में सोचते हैं, उन्हें दूसरे क्या सोच रहे हैं, उनकी खुशी किस चीज़ में है, इससे कोई मतलब नहीं होता। इसी तरह के आर्थर पेनफोल्ड के पिता भी थे। बचपन से आर्थर बड़ा हुआ कि कैसे उसकी माँ उसके पिता के इर्द गिर्द घूमती है, एक ओबीडियंट वाइफ का रोल अदा करती है, हमेशा उनके इर्द गिर्द घूमना, उनकी हर बात मानना। जैसे ही उसके पिता घर आते थे, उसकी माँ का बस यही काम था कि वो जो कुछ भी कहें वो एक ओबीडियंट चाइल्ड की तरह उसे ओबे करे। इसी तरह से आर्थर का जो पालन पोषण होता है बड़े होकर, वो भी चाहता है कि उसे भी एक ऐसी बीबी मिले जो उसकी हर बात माने। जब आर्थर 25 साल के होते हैं तब इनके माता पिता का देहांत हो जाता है, सारी प्रॉपर्टी इनको मिल जाती है। इनका काफ़ी बड़ा बिजनेस था लंदन में। ये लोग लंदन से लगभग 25 किलोमीटर दूर एक कंट्री साइड पे रहते थे। जब आर्थर 31 साल के होते हैं तब इनकी शादी हो जाती है जूली नाम की एक लेडी से, जो काफ़ी खूबसूरत थी। खूबसूरत होने के साथ साथ वह पढ़ाई लिखाई में भी काफ़ी होशियार थी, उसे बिज़नेस का भी बहुत अच्छा आइडिया था और वो हर तरफ से कह सकते हैं कि एक परफेक्ट वाइफ थी जिससे हर कोई एनवी करे कि काश ऐसी लड़की उसे भी मिलती।
लेकिन आर्थर हमेशा की तरह वो अपने पिता के पदचिन्हों पे चलते हैं। उसे जूली की खुशी का कभी भी कोई ख्याल नहीं था। वो क्या चाहती है क्या नहीं, वो चाहता था बस उसकी लाइफ जैसे चल रही है स्मूथली वैसे ही चलती रहे। वो शाम को जब अपने ऑफिस से घर आए तो उसको हंसती मुस्कुराती बीबी मिले। वो जो कुछ भी कहे वह वो चुपचाप करे, ओबीडियंट चाइल्ड की तरह। जहाँ वो उसे घुमाने ले जाए वो वहीं पे घूमे। अगर वो चाहे थिएटर तो वो थिएटर जाए, वो जैसी ड्रेस चाह, चाहता है उसकी वाइफ वैसी ही ड्रेस पहने। कुछ साल तक तो उसकी पत्नी ऐसे बंध के रहती है, लेकिन फिर एक दिन वो पत्नी अपने पति को छोड़ के चली जाती है। जूली आर्थर को छोड़ देती है। एक चिट्ठी उसके लिए लिख जाती है कि उसकी माँ काफ़ी बीमार हैं और वो अपनी माँ के साथ रहना चाहती है। वो आर्थर के अलावा किसी और से प्रेम नहीं करती, ना ही वो कभी किसी और मर्द के बारे में सोच सकती है, लेकिन बस वो अपनी माँ के साथ रहना चाहती है। और वह ये भी लिखती है चिट्ठी में कि आर्थर कुछ भी चाहे तो उससे बात कर सकता है, सिर्फ उसके लौटने की बात ना करे। लेकिन आर्थर को तो उससे सिर्फ एक ही बात करनी थी कि कब वो लौट के उसके पास आ जाए और उसकी ज़िंदगी वैसे ही स्मूथली चलने लगे। लेकिन ऐसा होता नहीं है। आर्थर अपनी बीबी से कभी भी कांटेक्ट नहीं करता और एक साल के बाद जूली सेकंड मैरिज कर लेती है। जब जूली सेकंड मैरिज कर लेती है तब ये बात धीरे धीरे उसके मोहल्ले वालों को, उसके दोस्तों को पता चलती है और वो आर्थर का जैसे बहुत दबी छुपी ज़ुबान में उसका मजाक उड़ाने लगते हैं। आर्थर जब भी अपने दोस्तों को देखता तो लगता वो पिटी कर रहे हैं उसको और ऐसे हंस रहे हैं उसके ऊपर कि तुम एक औरत को नहीं रख पाए, ज़रूर तुम्हारे अंदर कोई कमी होगी। लेकिन आर्थर कभी जान ही नहीं पाया कि उसके अंदर कमी थी क्या। वो जान ही नहीं पाया कि उसका तानाशाह वाला जो नेचर था, सिर्फ अपनी खुशी के बारे में सोचना, अपनी बीबी को एक पपेट की तरह ट्रीट करना, यही वो कारण था जो उसकी बीवी चली गई थी। तीन साल तक आर्थर इसी तरह से अकेले ज़िंदगी जीता है और हर पल उसे यह दंश सताता है कि वह एक औरत को खुश नहीं रख पाया। किन्हीं कारणों की वजह से वह चली गई और लोग उसका मजाक बनाते हैं। तीन साल के बाद मार्गरेट नाम की एक बेहद खूबसूरत लड़की फिर से आर्थर की ज़िंदगी में आती है। मार्गरेट चौबीस साल की है और उसके माता पिता का देहांत हो गया है। वो अपनी आंट के साथ रहती है, जिसे वो आंट एग्नेस कह के बुलाती है। आंट एग्नेस से वो बहुत प्यार करती है और हर बात के लिए वह आंट एग्नेस से ही पूछती है। आर्थर को एक बार लगता है कि ये अपनी आंट से इतना ज़्यादा प्रभावित है, इसकी आंट जो है वो बहुत डोमिनेट करती हैं इसके ऊपर, तो कहीं शादी में ये चीज़ रोड़ा ना बने, कहीं शादी के बाद ऐसा ना हो कि एक ओबीडियंट वाइफ बन के ना रहे, ये तो अपनी आंट से हर चीज़ पूछे। लेकिन इन्हीं सब ना नुकुर के बीच में शादी संपन्न हो जाती है और आर्थर बहुत अच्छे से अपनी वाइफ के साथ रहने लगता है। जूली की तरह मार्गरेट भी बिल्कुल एक ओबीडियंट वाइफ थी।
जो भी आर्थर कहता, मार्गरेट बिल्कुल वैसा ही करती। कुछ दिनों के बाद आर्थर की ज़िंदगी में एक उथल पुथल मचती है, जब मार्गरेट की जो आंट थी, आंट एग्नेस, वो वहीं कुछ दूरी पे ही एक घर ले लेती हैं और वहाँ रहने आ जाती हैं। आर्थर को लगता है कि अब उसकी वाइफ ज़्यादातर भाग भाग के अपनी आंट से मिलने जाएगी, शायद वो अपनी अपने घर का अच्छे से ख्याल नहीं रखेगी या वो जब ऑफिस से थका हारा आएगा तो उसे हमेशा वहाँ मिलेगी नहीं। वो बहुत कोशिश करता है कि किसी भी तरह उसकी आंट उसके घर के पास रहने ना आए, लेकिन वो कुछ नहीं कर पाता और आंट एग्नेस वहीं पर एक घर खरीद लेती हैं लगभग एक किलोमीटर की दूरी पे और वहाँ रहने लगती हैं। खैर, मैग्रेट बहुत समझदार थी, कुछ भी दिक्कत नहीं आती आर्थर को उसकी आंट के पास आने से भी। वो सब कुछ बहुत अच्छे से मैनेज कर रही थी और आर्थर की ज़िंदगी फिर वैसे ही स्मूथली चलने लगती है जैसे पहले चल रही थी। लेकिन ये सुकून बहुत दिनों तक नहीं रहता और आंट एग्नेस को एक बीमारी हो जाती है। उन्हें फिट्स आने लगते हैं, दौरे आने लगते हैं, वो कभी भी कहीं भी बेहोश होकर गिर जाती थी। मार्गरेट इस बात से बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है। वह आर्थर से कहती है कि इस तरह से वह अपनी आंट को छोड़ नहीं सकती। आर्थर कहता है कि उनके लिए दो नर्स रख दी जाएंगी, लेकिन कहीं ना कहीं मार्गरेट आर्थर के उसी तानाशाह वाले रवैया से परेशान थी और वह इस जेल से निकल के भागना चाहती थी। उसे बहुत ही अच्छा रीज़न मिल गया था आंट एग्नेस की बीमारी का, इसीलिए वह चाहती थी कि वह हमेशा के लिए उनके पास शिफ्ट हो जाए। आर्थर इतना बौखला जाता है, वह समझता है कि इसकी दूसरी बीबी भी अब उसे छोड़ के चली जाएगी और उसे फिर से उसी जिल्लत का सामना करना पड़ेगा जो वो कुछ साल पहले करता था, जब सबकी निगाहों में एक ही बात रहती थी कि एक औरत को खुश नहीं रख पाया और इसकी बीबी इसको छोड़ के चली गई। वो इतना ज़्यादा परेशान होने लगता है इस बात को सोच सोच के कि वो ये डिसाइड करता है कि वह किसी भी तरह आंट एग्नेस से छुटकारा पा के ही दम लेगा। आंट एग्नेस का अगले दिन बर्थडे था। ये एक प्लान बनाता है और जब ये ऑफिस से लौट रहा था तब ये देखता है कि एक, एक बुक स्टॉल है जहाँ पर काफ़ी भीड़ है और वहाँ पर एक बहुत ही मशहूर लेखक है, उनकी एक बुक जो है वो आई है मार्केट में, उसी दिन लॉन्च हुई है। द बेस्ट ऑफ विलकॉक्स नाम के बुक का नाम है, द बेस्ट ऑफ विलकॉक्स। ये एक रोमांटिक बुक है, इसके ऊपर बड़े ही वो रोमांटिक टाइप की मून लाइट है और क्यूपिड वगैरह बने हैं। ये ये नहीं देखता आर्थर कि ये बुक जो है वो आंट के लायक है कि नहीं है, लेकिन वो बड़ा खुश होकर वो किताब खरीदता है। और एक दिन पहले ही, मतलब कि जब बर्थडे है उनका, उसकी एक शाम पहले ही अपने ऑफिस से जल्दी निकलता है, जिससे किसी को शक ना हो कि ये कहाँ चला गया था। ये उतरता है ट्रेन से और सीधे आंट एग्नेस के घर जाता है। आंट एग्नेस बहुत आश्चर्य में पड़ जाती हैं, जो कि इस तरह से आर्थर कभी भी उनसे मिलने नहीं आता था। वो बताता है कि वह उसके लिए किताब लेकर आया है, क्योंकि किताब आज ही लॉन्च हुई थी, तो वो बहुत खुश होती हैं। खुशी खुशी में बातचीत चल रही थी, तभी आर्थर मेन मुद्दे पे आ जाता है। वह कहता है कि वह नहीं चाहता कि उसकी पत्नी जो है वो हमेशा के लिए आंट एग्नेस के पास आके रहें, क्यों नहीं वो दो नर्स रख लेती।
आंट एग्नेस बहुत ही एक प्रश्नात्मक निगाह से देखती हैं आर्थर को। वो समझ जाती हैं कि आर्थर हमेशा एक पपेट की तरह मार्गरेट को रखना चाहता है और वो मार्गरेट की कोई खुशी भी नहीं देख सकता। वह आर्थर से कहती हैं कि एक लड़की चाहे कितना भी छुपाना चाहे, लेकिन उसकी मन की बात जो है वो ज़ुबान पे आ ही जाती है। मैं जानती हूँ कि तुम्हारे अंदर क्या कमी है। बस उनका ये कहना था कि आर्थर आग बबूला हो जाता है। उसकी दुखती नफ्स में उन्होंने हाथ रख दिया था। वो तो जानता ही था कि उसके अंदर एक कमी है, लेकिन उस कमी को कभी भी वो रियलाइज़ करना नहीं चाहता था। आंट एग्नेस जैसी ये बोलती हैं कि तुम हमेशा एक औरत को पपेट बना के रखना चाहते हो, उसकी खुशी का तुम्हें कोई ख्याल नहीं है। वो बस एक ओबीडियंट वाइफ बन के रहे, वो कैसे खुश रहेगी तुम्हें इससे कुछ लेना देना नहीं। बस उसका गुस्सा बढ़ने लगता है, वो उस किताब को वहीं पटकता है और आंट एग्नेस का गला बहुत ज़ोर से दबाने लगता है। आंट एग्नेस बेचारी बीमार थी, बूढ़ी थी, इतना वो सह नहीं पाती और कुछ देर में ही उनकी मृत्यु हो जाती है। पीछे एक बड़ी सी फ्रेंच विंडो थी, वहाँ से आर्थर उस विंडो को खोलता है और बाहर निकल जाता है। वो सोचता है कोई भी देख नहीं पाया, वो बड़े आराम से बच जाएगा ये खून करके। वह कुछ दूर तक जाता है, तभी उसको याद आता है कि वो किताब जो वो लेके गया था आंट एग्नेस के लिए, द बेस्ट ऑफ विलकॉक्स, वो तो वहीं छूट गई। उसे याद आता है कहीं उसके फिंगरप्रिंट्स ना हो उस किताब पे, क्योंकि वो थोड़ी सी गीली हो गई थी किताब, मौसम उस समय थोड़ा रेनी सीज़न रहा होगा, तो उसको चिंता होती है। बस वो फ्रेंच विंडो को उसने ऐसे कस के बंद कर लिया होता है कि उसमें लैच लग गई होती है। तो वो पेन नाइफ से उस लैच को बड़ी मुश्किल से बाहर से खोलता है और वापस उस फ्रेंच विंडो से अंदर आता है। एंट एग्नेस बेचारी मरी पड़ी थी, लेकिन उसे कोई मतलब नहीं था, वो तो लगा हुआ था बस कोई तरह उसे वह किताब मिल जाए। सामान ढूँढने में हमेशा से ही वह कमज़ोर रहा था, उसकी वाइफ ही उसको हर चीज़ ढूंढ के देती थी, उसको वो किताब कहीं नहीं मिल रही थी। वो बिल्कुल परेशान हो जाता है, बौखला जाता है कि वो किताब इतनी जल्दी चली कहाँ गई। कमरे में सिर्फ एक कैंडल जल रही थी। उस कुर्सी से लगभग आठ फीट की दूरी पे उसे वह किताब ज़मीन पे गिरी मिलती है। एक बार उसका माथा चकराता है कि किताब उसने आंट के हाथ में दी थी, तो इतनी दूर उन्होंने किताब कैसे फेंकी, क्योंकि वो तो तुरंत मर ही गई थी उसके बाद। तो उसको शक होता है कमरे में कोई है तो नहीं, और उसे बदन में एक सिहरन जैसी होती है, उसे लगता है किसी ने उसके पैर को छुआ। वह जल्दी से वह ज़मीन पे गिरी हुई किताब उठाता है और वो फ्रेंच विंडो तो खुली ही रह जाती है और मेन डोर से वो भागता हुआ बाहर निकल जाता है। सीधे अपने घर आता है। घर पे उसकी वाइफ नहीं थी, वो पड़ोस में किसी के यहाँ गई थी। उसे पहले से ही ये बात मालूम था कि आज वो पड़ोस में कहीं जाने वाली है। उसकी कुक घर पे होती है। कुक उससे पूछती है आप कुछ लेंगे? तो बोलता है हाँ, चाय कॉफ़ी जो भी वो लेता था। उसने कुछ रिफ़्रेशमेंट लिया और वो बुक सजा के बिल्कुल टेबल पे ऐसे रख दी कि जब उसकी वाइफ मार्गरेट लौट के आए तो सबसे पहली निगाह उसकी उस किताब पे जाए।
जब मार्गरेट आती है तो वो कहता है कि देखो, मैं तुम्हारी आंट एग्नेस के लिए आज ये बुक के लेकर आया हूँ, आज ही ये लॉन्च हुई है, द बेस्ट ऑफ विलकॉक्स, ज़रूर पसंद आएगी। मार्गरेट बहुत खुश होती है, कहती है अरे मैं तो कभी सोच भी नहीं सकती थी कि आप आंट के लिए इतना सोचते हैं, उनकी बर्थडे के लिए गिफ्ट लेकर आए हैं। तो ये कहता है कि ठीक है, कल हम तुम जब चलेंगे तो हम लोग ये उनको बर्थडे गिफ्ट देकर आएंगे। फिर ये चला जाता है अपना चेंज वेंज करने के लिए। जब ये बाहर आता है तो देखता है कि किताब तो टेबल पर है नहीं। अब इसका माथा चकराता है कहीं मैगी जो है वो किताब लेकर आंट एग्नेस को इसी समय देने ना चली गई हो। बाहर बारिश का मौसम था, ये बेतहाशा बाहर भागता है, देखता है कि उधर से मैगी बिल्कुल परेशान सी रोती हुई चली आ रही है। वह बताती है कि उसी के मोहल्ले में एक डॉक्टर रहते थे, डॉक्टर डेलमोर, जो उसकी आंटी का इलाज करते थे। तो वो बताते हैं कि उसकी आंट की हत्या कर दी गई है। हुआ यूँ था कि डॉक्टर डेलमोर आंटी के घर के बाहर से निकल रहे थे। वो देखते हैं कि अंदर लाइट जल रही है और फ्रेंच विंडो खुली पड़ी है, पानी की छींटे अंदर जा रहे हैं। उन्हें चिंता होती है कि कहीं आंटी बेहोश होकर गिर तो नहीं गई। जब वो अंदर जाते हैं उस फ्रेंच विंडो से देखते हैं कि वो तो मरी पड़ी हैं। ये बताते हैं मार्गरेट को ये बात, और मार्गरेट वैसी रेनकोट जो पहनी हुई थी वो उसी में वो बिल्कुल हैरान परेशान आधे ही रास्ते घर लौट आती है। किसी को भी शक नहीं होता कि उसकी हत्या वो कर सकता है, उनका दामाद ही कर सकता है, मिस्टर पेनफोल्ड। पुलिस इन्वेस्टिगेशन होती है। पुलिस इंस्पेक्टर जो थे मिस्टर कार्लस्लिक, वो काफ़ी कुछ इन्वेस्टिगेट करते हैं। जितना सामान वहाँ पे पड़ा था वो सब कुछ सीज़ किया जाता है। और आश्चर्य की बात ये थी कि पुलिस को उस सामान में वहाँ पर वो किताब भी मिलती है, द बेस्ट ऑफ विलकॉक्स। और उस किताब पे ध्यान भी दिया जाता है क्योंकि किताब बिल्कुल ब्रांड न्यू थी। उस किताब को उसी दिन ख़रीदा गया था, उसी दिन वो लॉन्च हुई थी। फिर ये सारा सामान पैक करके ठीक से पुलिस अपने इन्वेस्टिगेशन के लिए रख लेती है। और ये केस जो है उसका मीन्स ऐसे इन्वेस्टिगेशन चलता रहता है, लेकिन आ, कुछ भी पता नहीं चलता कि किसने उनकी हत्या की या किसी ने गला दबाया या शायद फिर वो हार्ट अटैक से मर गई, किस तरह से मर गई। आर्थर बड़ा खुश है कि अब उसको छुट्टी मिली आंट से और अब उसकी लाइफ वैसी एक ओबीडियंट वाइफ के साथ बिल्कुल आराम से स्मूथली चलेगी। लेकिन फिर ऐसा नहीं होता। अब मैगी के अंदर मार्गरेट में बहुत चेंजेस आने लगते हैं। वो बड़ी चिड़चिड़ी हो जाती है, बहुत डोमिनेटिंग हो जाती है धीमे धीमे। वो आर्थर से कहती है कि वो चाहती है कि वो सेकंड हनीमून पे जाए, लेकिन जहाँ वो कहेगी इस बार वहाँ जाना होगा। आर्थर के मन में भी चोर था कि उसने उसकी आंट की हत्या की है, इसीलिए वो सोचता है कि कुछ दिन की परेशानी है, ये मेंटली रूप से अभी परेशान है, कुछ दिन बाद ये पहले जैसी ओबीडियंट वाइफ बन जाएगी।
इसीलिए वो जहाँ कहती है वो उसी होटल में उसको लेके जाता है। अब मैगी को कुछ रुपए भी मिलते थे, आंट एग्नेस की जो प्रॉपर्टी वगैरह थी उससे कुछ रेवेन्यू आता था, तो ये उस पैसे को अपने घर के मेंटेनेंस में खर्च करने लगती है। जब आर्थर घर लौट के आता है, किसी दिन पार्टी चल रही है, किसी दिन घर में पेंट हो रहा है, कभी वॉलपेपर्स बदले जा रहे हैं तो कभी फर्नीचर आ रहे हैं। उसे ये सब बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। वो नहीं चाहता था कि उसका जो आलीशान घर है उसके माँ बाप का, उसमें कोई ज़रा सी भी इधर उधर हो। वो चाहता था कि जो कुछ जैसा है उसकी मर्ज़ी से चले। लेकिन फिर वो सोचता है कि हो सकता है इसकी आंट मर गई हैं, इसीलिए कुछ परेशान हैं, इसीलिए ऐसा कर रही है। लेकिन ये जो थी मार्गरेट की हरकतें ही बंद नहीं होती। अब वो ड्रिंक भी करने लगी है, वो पार्टीज़ में भी जाने लगी है और अक्सर जब आर्थर घर आता है तो मार्गरेट उसको घर पे नहीं मिलती है। तब आर्थर का दिमाग दूसरी तरफ चलने लगता है। ये सोचता है कहीं मार्गरेट को पता तो नहीं है कि उसी ने खून किया है उसकी आंट का, और मार्गरेट के पास कोई सबूत तो नहीं है कि अगर आर्थर उसको डांटेगा किसी चीज़ के लिए कि तुम ऐसा मत करो, तुम पार्टी से मत जाओ, तो उसे ये ब्लैकमेल करेगी कि अगर तुमने मुझे रोकने की कोशिश की तो ये तुम्हारे रहा सबूत, ये मैं पुलिस को दे दूँगी और तुम्हें जेल हो जाएगी। लेकिन आर्थर फिर ये सोचता है कि उसे अपने आंट से इतना प्यार था, अगर वो सच में जान जाती कि आर्थर ने उसका खून किया उसकी आंट का, तो फिर वो चुप नहीं रहती, वो कब का पुलिस को ये बात बता चुकी होती। लेकिन शक तो शक होता है जो आर्थर के मन में आ चुका था। वो चाह रहा था कि बस उसे ये बात मालूम पड़ जाए कि क्या मार्गरेट के पास कोई सबूत है। अगर ऐसा नहीं है तो मार्गरेट को फिर से वैसे ही डोमिनेट करेगा, लेकिन अगर मार्गरेट के पास कोई सबूत है उसके खिलाफ तो फिर उसे कुछ सोचना पड़ेगा। उसे याद आती है वो किताब, वो किताब जो वो उस दिन आंट के लिए लेकर आया था, जो मार्गरेट लेकर गई थी बाहर कि वो आंट को देने जा रही है, तो वो सोचता है वो किताब गई कहाँ आखिर। कहीं ऐसा तो नहीं कि मार्गरेट को डॉक्टर मिले ही नहीं थे, डॉक्टर डेलमोर, और ये आंट के घर पहुँच चुकी थी और उसने वहाँ जाके देख लिया कि ये किताब जो थी वहाँ जाके रखा या कुछ भी, मीन्स उसको वहाँ से कुछ सबूत मिल गया ऐसा। तो वो अपनी वो किताब ढूंढना शुरू करता है कि उसकी वो किताब गई कहाँ आखिर जो वो लेके आया था। लेकिन उसको वो किताब कहीं भी नहीं मिलती। वो हर जगह छान मारता है, पूरी लाइब्रेरी जो उसके घर में होती है। फिर वो मार्गरेट से कहता है कि उसकी एक बहुत इंपॉर्टेंट अकाउंट्स की किताब है, वह मिल नहीं रही है, क्या मार्गरेट उसकी हेल्प करेगी? इसीलिए कि मार्गरेट को शक ना हो कि आखिर ये घर में ढूंढ क्या रहा है। बहुत ढूँढने पे भी उसे वो किताब नहीं मिलती। लेकिन अब आर्थर को वो किताब चाहिए थी किसी भी तरह, क्योंकि वही एक सबूत हो सकता था, क्योंकि उसी दिन वह किताब लॉन्च हुई थी और उसके ख़रीदार बहुत कम थे। पुलिस उसे आसानी से पता कर सकती थी कि आखिर उस दिन किस किस कस्टमर ने वो किताब खरीदी थी और आर्थर ने अपने असली नाम से ही वो किताब ली थी। अब ये चला जाता है उस जगह पर, पुलिस के उस डिपार्टमेंट में, जहाँ पर सारा सामान उसकी आंट का, आंट एग्नेस का रखा गया था।
वो सोचता है कि वह पुलिस से कहेगा कि उसको एक ख़ास तरह की एंटीक किताब की खोज में है, वो बहुत ही वैल्यूएबल है, अगर वो आंट के सामान में है तो वो किताब इसे दे दी जाए। लेकिन वहाँ पर एक नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट चाहिए था जिसमें मार्गरेट का सिग्नेचर हो। बस ये क्या करता है आर्थर कि उसके नकली साइन बना देता है मार्गरेट के और वहाँ जाके अपना नकली नाम बता देता है और पुलिस से कहता है कि ये नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट है, ये आप देखिए और मुझे सारा सामान देखना है, उसमें किताब है कि नहीं है। तो पुलिस इंस्पेक्टर कहते हैं कि ये जो केस है वो अब एक detective देख रहे हैं, detective रैसन, और उनकी अनुमति के बिना अब वो किताबें वो या जो भी चीज़ देखना चाहता है वो नहीं देख सकता है। आर्थर सोचता है कि उसने अच्छा ही किया जो अपना नकली नाम बताया था और मार्गरेट को इस चीज़ के बारे में नहीं बताया। वो किसी ना किसी तरह लेकिन पता करके रहेगा उस किताब के बारे में। इधर detective रेसन जो है उन्हें मालूम पड़ता है कि कोई आदमी आया था और कोई ख़ास तरह की किताब के बारे में जानकारी लेने की कोशिश कर रहा था आंट एग्नेस की। तो वो सीधे मार्गरेट को उन लोग फ़ोन करते हैं। मार्गरेट बताती है कि उसने कोई ऐसे नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट पे साइन किए ही नहीं हैं। अब तो जो detective रैसन थे उनके तो बिल्कुल हो जाते हैं कि भाई कुछ गड़बड़ है, अब तो अच्छे से इन्वेस्टिगेट करना पड़ेगा कि कोई तो है जो कुछ सबूत को मिटाने की कोशिश कर रहा है। अब ये आर्थर खुद अपने ही जाल में फंस जाता है। ना वो उस किताब को ढूँढने की कोशिश करता, ना detective का ध्यान मार्गरेट और आर्थर की तरफ आता। detective चले आते हैं अब एक दिन आर्थर के घर और सब कुछ पूछते हैं। आर्थर अपना सच्चाई से हर चीज़ बता देता है कि उस दिन वो लौटा, उसने वो किताब खरीदी थी और उसने आंट को दी थी। तो बताते हैं रैसन की हाँ, उन्हें एक किताब मिली है वहाँ पर आंट के सामान में, जिसका नाम द बेस्ट ऑफ विलकॉक्स है। ये सुन के आर्थर बिल्कुल निश्चिंत हो जाता है कि चलो भाई, वो मार्गरेट जो थी वो उसका मतलब वापस गई थी, उसने वो किताब वहाँ छोड़ी थी, वो पुलिस को मिल गई है। अब उसने अपनी सिचुएशन क्लियर कर ली है। तो फिर अब मार्गरेट के पास भी कोई सबूत वगैरह नहीं है, घर में भी वो किताब नहीं थी, तो अब वो बिल्कुल निश्चिंत हो जाता है कि वो बच गया। तब तक में वहाँ मार्गरेट आती है। मार्गरेट से पुलिस पूछती है तो मार्गरेट कहती है कि नहीं, वो तो आंट के घर जा ही नहीं पाई थी, बहुत तेज़ पानी बरस रहा था, उसने अपने रेनकोट के पॉकेट में वो किताब रख ली थी। तब आर्थर को याद आता है कि उसने तो उसका रेनकोट भी चेक किया था मार्गरेट का, उसमें भी वो किताब नहीं मिली थी। तो मार्गरेट कहती कि वो हड़बड़ा के जब वो किताब को घर में रख रही थी तो क्रॉचेट बॉक्स जिसमें वो ऐसे क्रोशिया का काम करती थी, उस बॉक्स के पीछे, अलमारी के पीछे वो किताब स्लिप कर गई थी उससे, और फिर उसने वो किताब कभी निकाली ही नहीं, वो वहीं पड़ी रह गई। अब यह सुन के आर्थर समझता है कि इसका मतलब कि दो किताबें थीं। तो मार्गरेट कहती है कि हाँ, उसने भी वो एक किताब खरीदी थी उस दिन आंट को देने के लिए, लेकिन क्योंकि आर्थर ने भी किताब ले ली थी और आर्थर को बुरा ना लगे इसीलिए मार्गरेट ने उसको ये बात नहीं बताई, और वो जल्दी से इसीलिए आंट के घर जा रही थी उस दिन कि वो अपनी किताब वहाँ से उठा लाए, क्योंकि बहुत बड़ा इसके पीछे एक रीज़न था। उस किताब में मार्गरेट ने लिख दिया था ऊपर में ही कि with love to Aunt Agnes from Margaret. लेकिन पुलिस के पास जो किताब है उस पर तो कुछ भी नहीं लिखा हुआ है। अब जो किताब ये लेकर आया था आर्थर, जो आठ फीट दूर उसे मिली थी, दरअसल वो मार्गरेट की दी हुई किताब उठा लाया था। अब आर्थर को लगता है कि बाप रे, वो तो किस किस चक्कर में फंस गया है। उसे लगता है क्यों ही वो गया पुलिस डिपार्टमेंट में नकली साइन की उसने, और क्यों उसने उस किताब के बारे में जानकारी हासिल करनी पड़ी, वो फंस ना जाए। अब पुलिस भी चौकन्नी है कि जब मार्गरेट कह रही है कि उसने किताब के फ्रंट पेज पे लिखा था कि with love to Aunt Agnes, लेकिन जो उनके पास किताब है उस पर नहीं लिखा है। मार्गरेट वाली किताब ही तो उनको मिलनी चाहिए थी जो वहाँ पड़ी हुई थी, लेकिन किताबें एक्सचेंज हुई हैं, इसका मतलब किताब कातिल ने ही एक्सचेंज की थी, गलती से वो दूसरी किताब उठा लाया। केस बिल्कुल साफ था, तुरंत सॉल्व हो गया। detective रैसन तुरंत कहते हैं आर्थर से, you picked up the wrong book. और आर्थर अपने ही जाल में फंस जाता है। वो मैगी की दी हुई किताब उठा लाया था। मैगी ने जैसे ही वह किताब पुलिस को दी, पुलिस ने पहला पन्ना खोला, उस पर लिखा हुआ था कि with love to Aunt Agnes from Maggie. ये देख के आर्थर के होश उड़ जाते हैं। जिस केस से लगभग आर्थर बिल्कुल साफ छूट चुका था, जो केस बिल्कुल लगभग क्लोज हो चुका था, वो आर्थर की वजह से ही ओपन होता है और आर्थर फंस जाते हैं उसमें, सब कुछ सॉल्व हो जाता है। आर्थर को अब जेल हो रही है। और जब कहानी की शुरुआत जहाँ से थी कि जज को जब केस सुनता है तो उसे बहुत आश्चर्य होता है कि पारिवारिक कलह की वजह से कोई अपनी सास की हत्या तक कर सकता है। आर्थर जिसके पास सब कुछ था, लेकिन सिर्फ अपने तानाशाह वाले नेचर की वजह से उसे जो एक ओबीडियंट वाइफ चाहिए थी, वो वाइफ को एक इंसान नहीं समझता था, सिर्फ एक कठपुतली समझता था। इसकी वजह से उसकी ज़िंदगी तबाह हो जाती है। कहानी बहुत ही इंटरेस्टिंग है, अगर आपको ये कहानी पढ़ने को मिले तो ज़रूर पढ़िएगा। और इनके लेखक की अगर मुझे और कहानियाँ मिलेंगी तो मैं ज़रूर आपके संग डिस्कस करूँगी। Thanks for listening.